Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ heavy hair oiling with mustard oil and sleek single braid की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। हो सके तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करती हैं। तो गाइज़ आज मैंने हेयर वॉश करवाया राजवीर को। राजवीर के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, सिल्की हैं, सॉफ्ट हैं, बिल्कुल ब्राउन कलर के उसके बाल हैं, बिल्कुल सिल्की सॉफ्ट स्ट्रेट बाल हैं उसके। तो आज मैं उसके ऑयलिंग करने लगी हूँ मस्टर्ड ऑयल के साथ। मस्टर्ड ऑयल मेरा ऑल टाइम फेवरेट ऑयल है। इसी से मेरे बालों, बच्चों के बाल इतने ज़्यादा लंबे, स्ट्रॉन्ग, हेल्दी हुए हैं। उनके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, चाहे वो जशन के हों चाहे राजवीर के हों। मस्टर्ड ऑयल से बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होती है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम कम होती है। आपको अच्छी तरह से हफ्ते में दो बार ऑयलिंग करनी है। सबसे पहले मैंने राजवीर के स्कैल्प पर अच्छी तरह से ऑयल लगाया है, फिर मैंने लेंथ पर अच्छी तरह से ऑयल लगाया है, मसाज की है। ऑयलिंग हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऑयलिंग से ही हमारे बाल मजबूत बनते हैं, घने बनते हैं, स्ट्रॉन्ग बनते हैं और हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होती है। डैंड्रफ, ईचिंग कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप ऑयलिंग करेंगे। अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं रखेंगे। ऑयलिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप चाहे तो पैराशूट ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, आलमंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अब विंटर स्टार्ट है तो मैं पैराशूट ऑयल भी यूज़ करना शुरू कर दूँगी। आंवला ऑयल, गर्मियों में तो मैं सिर्फ मस्टर्ड ऑयल और आंवला ऑयल का ही यूज़ करती हूँ। राजवीर के बाल बहुत ज़्यादा स्ट्रेट हैं, पतले हैं, लेंथ उसके बालों की बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। जशन के बाल तो इतने ज़्यादा लंबे हैं क्योंकि इनके पूरा वीक बाल कवर रहते हैं, ब्रेड बनाकर रखते हैं, जूड़ा करके रखते हैं, जिस वजह से इनके बाल इतने ज़्यादा लंबे हुए हैं। तो सबसे पहले ऑयलिंग मैंने की है, फिर मैंने मसाज किया। अब मुझे tangles को रिमूव करना है। तो आप देख सकते हैं कि बालों में शाइन कितनी ज़्यादा अच्छी आई है, कितना ऑयल मैंने उसके बालों में लगाया है। मुझे तो ऑयली बाल बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ऑयल ऑयली बालों में ना शाइन ही बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। तो अब मुझे tangles रिमूव करने हैं। राजवीर के बालों में बहुत ज़्यादा tangles नहीं होते हैं, बहुत ईजिली उसके सारे tangles रिमूव हो जाते हैं। इसके ऑपोजिट जशन के बालों में tangles रिमूव करने में कम से कम आधा घंटा लग जाता है, इतने ज़्यादा उसके हैवी बाल है। राजवीर के बाल हैवी कम है, मतलब ना उसके बाल लंबे हैं बट इतने हैवी नहीं हैं, सिल्की बाल हैं उसके। तो देखिए सभी tangles को मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर दिया है। बालों में आप शाइन देख सकते हैं कि बालों में कितनी अच्छी शाइन है। अब मैं उसके एक सिंगल स्लीक ब्रेड बना रही हूँ। सिंपल पिंक कलर के रबड़ बैंड का मैंने यूज़ किया है।
ब्रेड बनाकर रखने से आपके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे मजबूत बनेंगे। बालों को बहुत ज़्यादा ओपन ना रखें। अगर आपने अपने बालों पर ऑयलिंग की है तो बालों को कवर करके रखें, ब्रेड बनाकर रखें। लूज़ ब्रेड बना सकते हैं, टाइट स्लीक ब्रेड बना सकते हैं। तो देखिए इस आसान तरीके से मैंने ये ब्रेड बनाई है। ऑयली बालों में ब्रेड इतनी ज़्यादा सुंदर लगती है। तो गाइज़ अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बाल लंबे हों, मजबूत हों, घने हों, तो आपको अपने बालों की अच्छी केयर करनी चाहिए। ऑयलिंग आपको ज़रूर करनी चाहिए, ब्रेड बनाकर रखनी चाहिए। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा लंबे होंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। तो देखिए गाइज़ इस तरह से मैंने राजवीर के ये सिंगल स्लीक ब्रेड बनाई है, ऑयली ब्रेड है। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलिए गाइज़ मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.